हेलो गाइज आज हम बनाएंगे कटैल की सबजी यहां यहां पर मैंने कटैल को चोटा चोटा कट कर लिया है यहां पर मैंने प्याज लिया है चार चार से पांच कलिया लिया है दो बड़ी पर मिर्च थी मैंने उसको चोटा कट कर लिया और एक इंच अद्रक लिया है इसे अप इस जार में डालके हम अच्छे से पीस लेंगे और एक fine paste बना लेंगे यह देखिए इस तरीके से मैंने इसका fine paste बना लिया है और चलिए अब हम चलते हैं आप इसे फ्राई नहीं करोगे तो फिर वो सबजी में वो टेस्ट नहीं आएगा और वो हलका कच्छा कच्छा लगेगा और हमारा कटायल जो है वो ना सई से पकेगा भी नहीं तो उसके लिए हम पहले इसको छील के ऐसे छोट-छोटा कट करके और फिर इस तर तेल में डाल अच्छे से फ्राई कर लेंगे यह देखिए ऐसे बस ऐसे चलाते हुए इस अच्छे से फ्राई कर लेंगे देखिए इस तरह और जब हल्का सुनहरा हो जाएगा गोल्डन कलर का हो जाएगा तो हम इसे निकाल लेंगे इस प्रेट पर यह देखिए गाइस ऐसे चला आना है ऐसे नहीं तो यह कड़ाई में चिपकने लगेगा बस ऐसे ही चलाते चलाते इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे झाल आना है कि यह दिखे गाइस को रहा हमारा फ्राइब हो किया है तो इसे में निकाल लेंगे और यहां पर मैंने उसे प्लेट में निकालने के पाद फ्राई पैन में थोड़ा सा तेल और एट कर लिया है अब मैं इसमें एक चमच के करीब जीरा डाल दूगी और देखे जीरा हमारा पकने लगा है इस स्टेज पर मैं जो मैंने पेस्ट बनाया था ना सारे लैसोन और प्याज और मेर्च और अद्रक वो डाल दूँगी देखे हमारा जीरा जैसे पक जाएगा ऐसे मैं इसमें सारा मसाला इसमें ढाल दूँगी और इसे चलाते हुए सारा मसाला मिक्स कर लेंगे यह देखे और अच्छे से मसाले को हमें बूंच लेना है यह देखे गास ऐसे इसमें अब मैं एक चममच रल्दी डालोंगी और एक चममच धनिया पाउडर और आदा चममच रेड चिली पाउडर यहनि लाल मेच पाउड़र और से अच्छे से मिला लूँगी एसे करते हुए इसे चला के सारे मसालों के साथ सुखे मसालों को भी मिक्स कर लेंगे ये देखिए ऐसे ध्यान रखें कि जो भी मसाला है वो अपकी कडाई में या पैन में लगना नहीं चाहिए अगर आपको इसका फ्लिवर अच्छा नहीं लगता है तो आप इसकी जगे गरम मसाला भी आट कर सकते हैं जाना को यह थी देखिए लगव इसमें एसे मिक्स कर दूंगा अ Um पय देखिए ऐसे में जाने को गह तु तो पहले में थोड़ा पानी आट कर रही हूं यह दीके है ऐसे अ इसे अच्छे सर पूरा मसालिकों पानी को मेक्स करें लेंगे तो यह अच्छी सी ग्रेवी बनकर तेयार हो जाएगी फिर मैं इसमें एक चमश नमक हाल रही हूं ही तेके और फिर नमक यह देखें थिग ग्रेवी बनकर रेडी हो गई है पर अभी इसमें मैं थोड़ा सा फानी और एड़ करूंगी यह देखें यह देखें हमारी जब ग्रेवी है उपाल आने लगा है और इसी तरह फिर हम से पकने देंगे बाद में इसमें थोड़ा सा पानी आट करेंगे जब यह अच्छे सिस्स पख जाएगा न उसके बाद यह देखें इसमें मैं ने पानी आट करदिया है और आप अपने एकॉर्डिंग जितनी आपको ग्रेवी रखनी है आप उतना पानी एड़ कर सकते हो नो राउट पर जादा पानी मत एड़ करियेगा जिससे की फिर वो बहुत जादा पतली हो जाएगी आपकी ग्रेवी यहां पर फिर हम अपना कटैल एड़ कर देंगे और फिर इसे अच्छे से ग्रेवी के साथ मिक्स कर देंगे यह देखें ऐसे और इसे चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर देंगे यह देखिए ऐसे और फिर हम इसको थोड़ी ज़र के लिए ढग देंगे करीब 10-15 मिनट के लिए हम इसे ढग कर पकाएंगे क्योंकि कटैल जो होता है वो पकने में टाइम लेता है और यह देखिए हम इसको थोड़ी देपक चेक करते हैं और यह हमारा उपर कटो पर यह पका देंगे फिर से क्योंकि अभी कटैल पका नहीं है पड़ा बगने में टाइम लगता है वरकतो हमारा पक गया है पर जो इसके अंदर के एक सीट होता है वह भी तक पका नहीं है तो मैंसे फिर से ढगतेंगे अब करी पांच मिन्ट के लिए मार डगतेंगे फिस गया दि गड़ी गद्री करेफ मार देख सकते हैं कि यान फाक है और जो इसके अंदर कर सीः है जब वह असानी सेीज ली कर जाए तो यहां पे मेरा कटैल जो है ऑ पो और रहाक यह देखिए आपको मैं दिखाते हो पस से यह देखिए यह देखिए असानी से इसली कट हो रहा है तो अभी है मेरा पक्के है तो इसलों में अपनी लास्ट इंग्रीडियन जो है वह आड़ कर दूंगी और तर उसके बाद में बंद कर दूंगी तो यहां पर मैं यहां पर हरा दनिया अट कर रही हूं पी इस क्रेवी प्यारा दनिया यहां पर यहीं पर आट कीजेगा अथरवाइस वो फिर ब्लाक हो जाता है और पर दनिया को आट करके हम गयास को अब कर देंगे यहां हमारा कटाइल रही है थैंक्स पर वाचिम बाए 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 कर दो